भगवान सिंग कुश्वा ये वो नाम है जिन्होंने मध्यप्रधेश को वो दिया है जो अब तक इसे नहीं मिला था जी यहां परवतरो ही भगवान सिंग कुश्वा ने पहली कोशिश में एव्रेस फतै कर दी और इस तरह वो मध्यप्रधेश के पहले ऐसे परवत לפday की है य वो चटान से भी मजबूत है उन्होंने रच दिया है इतिहास उन्होंने दुनिया की सबसे उँची चोटी को कर लिया है फतेह वो है एवरेस्ट विजेता तारीक 19 मई 2016 वक्त सुबह साढ़े नौ बजे जगर दुनिया की सबसे उँची चोटी माउंट एवरेस्ट और एवरेस्ट की चोटी पर शान से लहराता हिंदुस्तान का तिरंगा जंडा इस कारणामे को कर दिखाया है भोपाल के भगवान सिंग कुश्वाहा ने जी हाँ भगवान सिंग ने इतिहास रच दिया है वो प्रदेश के पहले एवरेस्ट विजेता बन गये हैं बड़ी बात ये है कि भगवान सिंग को ये काम्यावी पहली ही कोशिश में हासिल हो गई तीस मार्च को भगवान सिंग इस साहसिक यात्रा पर रवाना हुए और 19 माई की सुबह साड़े नौ बचे दुनिया की सबसे उची चोटी एवरेस्ट पर तिरंगा फैरा दिया कैंप 4 से 18 मार्च की शाम यात्रा शुरू करने वाले ग्रूप में कुल आठ लोग थे फटा करने का ये सफर कुल 62 दिनों तक का था लेकिन भगवान सिंग कुश्वाह ने इसे आठ दिन पहले यानि 54 दिनों में ही पूरा कर लिया एवरेस्ट को फते करने की चुनोती इतनी आसान नहीं थी माइनस 40 डिग्री का तापमान था सफेद बर्फ की पहड़ियों पर गला देने वाली तेज हवाएं बह रही थी मौसम बेहत खराब था कई बार शरीर में चोटे आए पैर के अंगुठे गल गए ठंडी बर्फ से चेहरे की त्वचा खराब हो गई लेकिन भगवान सिंग के चट्टानी होस्टों के आगे माउंट एवरेस छोटा पड़ गया भगवान सिंग तभी रुके जब दुनिया की सबसे उची चोटी पर भारती अध्वच फैरा दिया उपर फट्र करने की खुशी में मैंने पेर पे भी बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जब तीन दिन बाद नीचे उतरे तो मोझे पसीने से ये लेते जिससे अरना रेगड के खांग उठा आगे से जल चुका था और ये पेर भी मेरा ऐसा नीचे निकला जूते को काट के मेरा को पेर निकालना पड़ा चड़ाई के दौरान मौसम बेहत खराब था भगवान सिंग के पास ना तो कुछ खाने को था और ना ही पीने को अगर कुछ था तो जुनूर और जजबा जजबा एबरेस्ट पर पहुँचकर तिरंगा फैराने का इसलिए उन्होंने रोज 15-15 घंटे बिना रुके बिना थके चड़ाई की और आखिरकार उनकी जिद किया जीत हुई काफी लोगों ने बोला कि भगवान तेरे होसनों के आगे तो माउंट एबरेस्ट भी छुटा है कोई कि जिस परिस्तिती में बिगर खाए हम लोग 14-14 घंटे पंदा पंदा घंटे चड़ाई कर रहे थे बोस्ते हम अपने होसनों से ही चड़ाई रहे थे चड़ाई के दौरान भगवान सिंग को कई बार ऐसा लगा कि शायद जान नहीं बच पाएगी घर वापस नहीं लोट पाऊंगा भगवान सिंग हिलरी स्टेप पर चड़ रहे थे उसी वर्ट बरफीली हवाई चलने लगी शरीर का संतुलन बिगडने लगा ऐसे में एक रसी के सहारे भगवान सिंग लटक गए इसी रसी से लटक कर 17 और लोग अपनी जान बचा रहे थे अगर ये रसी छूट जाती तो सब कुछ खत्म हो जाता इसी रसी पर भगवान सिंग 45 मिनट तक लटके रहे तब जाकर हिलेरी स्टेप पर पहुँचे ये चड़ाई के दौरान सबसे मुश्किल वक्त था चालिस साल के भगवान सिंग बोपाल के खेल विभाग में तैनात है स्पोर्ट्स को लेकर उनमें इतना जुनून है कि उन्होंने अब तक शादी नहीं की एवरेस्ट मिशन से कुल 21 लाख रुपे खर्च हुए भगवान को करीब 18 लाख रुपे खेल भी भागने दिये जबकि बाकी के 2 लाख उन्होंने अपनी जेट से खर्च किये अब दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेस्ट को फटा करने वाले भगवान सिंग को विक्रम अवार्ट से नवाजा जाएगा इसके लिए मधिप्रदेश सरकार जल्द ही सिफारिश करने वाली है जी मधिप्रदेश 36 गड़ भी भगवान सिंग की सकाम्याबी के लिए बढ़ाई देता है और हम भगवान सिंग की सहस को सलाम करते हैं आशुतोष जी मीजिया भोपार